जैसा कि अभी कुछ दिन पहले जो है अरिजीत साहा की तरफ से Flyme OS का 9.3.6 का एक बिल्ड आया हुआ है Port Rom का, जो कि Meizu 18s से पोर्ट किया गया है। Android 11 बेस्ड रोम है, बट इसको इंस्टॉल करने के लिए जो है रीपार्टीशन करना पड़ेगा आपको अपने फ़ोन का, उसके बाद ही आप इसको इंस्टॉल कर पाओगे। तो रीपार्टीशन कैसे करना उसका वीडियो डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा, बट इस रोम को कैसे इंस्टॉल करना है रीपार्टीशन करने के बाद में वो आपको इस वीडियो में ही समझा दूंगा। सिंपल इंस्टॉलेशन रहेगा, बट रीपार्टीशन रिक्वायर्ड है, तो इसलिए रीपार्टीशन आप कर लेना। और इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें वर्किंग मुझे मिली है, रोम भी काफ़ी स्मूथ है, बाय डिफॉल्ट ओवरक्लॉक्ड कर्नल इसके साथ में आता है, सिक्योरिटी पैच भी आपको अप्रैल 2023 की लेटेस्ट मिल जाएगी। तो वीडियो में लास्ट तक बनी रहेगा, सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। बाकी आपके क्वेश्चन होंगे तो आप कमेंट में फिर पूछ लीजिएगा। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे my device में जाते हैं तो यहाँ पे Flyme OS का 9.3.6 बिल्ड मिलता है, एंड्रॉयड वर्जन 11 जैसे कि बाहर मिल जाता है, और अंदर जाते थे यहाँ पे सिक्योरिटी पैच अप्रैल 2023 की है। कर्नल इसके अंदर डीगल वर्जन 13 मिलता है और ये ओवरक्लॉक्ड कर्नल है, 2.21 पे मिल जाता है ओवरक्लॉक्ड। और यहाँ पे आप सेटिंग में स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हॉटस्पॉट के बारे में बात करें तो हॉटस्पॉट का जो बैंड है 5 गीगाहर्ट्ज़ तक का मिलता है और हॉटस्पॉट प्लस वाईफाई साथ में काम करता है, वर्किंग है। कनेक्शन एंड सेटिंग के अंदर यहाँ पे कनेक्टेड डिवाइस में हमारा कास्ट ज़रूर काम नहीं करता, ये काफ़ी ट्राई किया कनेक्ट नहीं हुआ है। बाकी अगर डिस्प्ले में जाते तो यहाँ पे डार्क थीम के लिए आपको काफ़ी सेटिंग मिलती है, सनसेट टू सनराइज़ का मिल जाएगा, यानी यहाँ पे आपको इंडिविजुअल ऐप भी सपोर्टेड मिल जाते हैं काफ़ी सारे। वहीं यहाँ पे ब्राइटनेस लेवल का थोड़ा सा इशू ज़रूर इसके अंदर मिल जाता है, अगर आप ब्राइटनेस स्लाइड भी करोगे तो स्क्रीन ब्लिंक ही करती है इंक्रीज डिक्रीज में, बट यहाँ पे थोड़ा सा ब्राइटनेस लेवल का भी इशू आपको एक देखने को इसके अंदर ये एक प्रॉब्लम ज़रूर मिलता है। तो यहाँ पे इस ऐप जो मैं ऐप यूज़ कर इसके थ्रू आप ब्राइटनेस कंट्रोल कर सकते हो ऐसे चाहो तो। यानी यहाँ पे हाई ब्राइटनेस मोड हमारे काम का है नहीं। बाकी यहाँ पे आई फ्रेंडली मोड काम कर रहा है, यानी कि रीडिंग मोड एक तरीके से वर्किंग है। डिस्प्ले मोड ये भी आपका वर्किंग रहने वाला है, इसके अंदर में ये सब काम कर रहा है। स्टेटस बार के अंदर कनेक्शन स्पीड के लिए मिल जाता है, नेटवर्क स्पीड यानी कि वोल्टी आइकन, बैटरी के लिए आपको यहाँ पे परसेंटेज के लिए मिल जाएगा। तो ये सारी सेटिंग्स मिलती हैं। और यहाँ पे कीप जो ब्राइटनेस के लिए दिया गया मोड उसको ऑफ रखना, ईजी मोड यहाँ पे जिसको यूज़ करना होगा तो यूज़ कर पाएगा, बट यहाँ पे कीप ब्राइटनेस मोड जो दिया गया ब्राइट स्क्रीन इसको ऑफ रखना। रोटेशन काम कर रहा है इसके अंदर। AOD and lock screen के अंदर यहाँ पे ऑलवेज ऑन का बग रहेगा, ये काम नहीं करता, लेकिन लॉक स्क्रीन लेआउट चेंज करना तो यहाँ से आप फिर चेंज कर पाओगे, क्लॉक स्टाइल अलग अलग मिल जाते हैं। और यहीं पे बाहर में जो है देखने को मिल जाता है लॉक स्क्रीन म्यूजिक का, बट ये जो पोस्टर है एक तरीके से MIUI में वॉलपेपर कर्सल मिलता है, जो लॉक स्क्रीन पे वॉलपेपर चेंज करता रहता है, ये वही है, तो इसको ऑफ ही रखना, अपने हिसाब से रखना। बाकी डबल टैप टू बैक का बग मिलता है इसके अंदर, एक ये भी बग रहेगा। रेस टू बैक हालांकि काम कर रहा है बट उसको ऑफ ही रखना।
और फिर यहाँ पे जो है साउंड का ऑप्शन मिल जाता है, जिसके अंदर यहाँ पे ऑलमोस्ट सारे ऑप्शंस आपके साउंड के जो हैं ये काम कर रहे हैं। और यहाँ पे साउंड पे आपका हैप्टिक फीडबैक भी मिलता है, वाइब्रेशन भी यानी कि काम कर रहा है, हैप्टिक फीडबैक इसके अंदर वर्किंग है। और नोटिफिकेशन की सेटिंग्स जो है यहाँ पे मिल जाएगी, नॉर्मली है। बाकी सिस्टम अपेयरेंस के अंदर में यहाँ पे आपको जो है लॉक स्क्रीन या लॉन्चर का जो वॉलपेपर, ये सब सेटिंग्स आपको यहाँ पे मिलेगा लेआउट के लिए। और यहाँ पे थीम स्टोर इसके अंदर दिया गया था, ये 3 थीम आपको मिल जाएंगे बाय डिफॉल्ट, बट बाकी जो है वो पेड है बिल्कुल। वॉलपेपर यहाँ पे आपको डायनेमिक वॉलपेपर मिलेगा, यानी कि एनिमेटेड वाले आपको एनिमेशन वाले जो वॉलपेपर हैं वो आपको यहाँ पे मिलेंगे। नीचे कुछ स्टैटिक वॉलपेपर वो भी मिल जाएगा। फॉन्ट्स एक ही है, बाकी फिर पेड मिलेंगे। एंड यहाँ पे नोटिफिकेशन लाइट इफेक्ट बिल्कुल काम नहीं करने वाला है। और इसी के नीचे और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, ये आपको फ्लाईमी सेक्शन मिल जाएगा, जो कि ये मेरे हिसाब से काम करनी है, तो इसको भी आप इग्नोर ही करें। और कुछ अलाइव वॉलपेपर के लिए भी बाहर में ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप यहाँ पे देखोगे तो अलाइव ये वॉलपेपर का भी आपको मिलता है, जो कि इस पर भी आपका ये लोड ही करता रहता है। एंड यहाँ पे जो हिस्ट्रिकल यहाँ पे मिल जाते हैं, पुराना पुराना जो इंटरफेस है वो आपको मिल जाते थे। यहाँ पे बैक टू 2012 या 2014 जब जब ये आया है उसके हिसाब से अभी आप चाहो तो जा सकते हो यहाँ पे, तो ये भी मिल जाता है इसके अंदर। नेविगेशन एंड शॉर्टकट के अंदर आपका नेविगेशन मेथड ये है, आपका नेविगेशन बार, यानी कि अभी जेस्चर इनेबल है, एंड्रॉइड नेविगेशन बार इनेबल करूँगा तब बटन वाला ये इनेबल हो जाता है। और दोनों काम कर रहा है, जेस्चर भी काम कर रहा है और इसका जो बटन है वो भी काम कर रहा है। क्लासिक वाला भी करना चाहो तो लास्ट में क्लासिक का भी आपको मिल जाता है। तो इस तरीके का ये कुछ रहेगा आपका। तो ये बिल्कुल वर्किंग है, हालांकि यहाँ पे ऐसे कोई दिक्कत नहीं मिलती है। स्मार्ट टच मिल जाता है, जैसे कि क्विक बॉल हमें मिलता है MIUI में, उस टाइप का ये रहने वाला। इस पर शॉर्टकट आप ऐड कर सकते हो अपने हिसाब से, किस तरीके से ऐड करना है वो सारे ऑप्शन हैं। और अब हम चलते हैं इसके सिक्योरिटी की तरफ। सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पे जो है सबसे पहले आपको लॉक स्क्रीन टाइप दिखा दूँ, तो यहाँ पे आप पिन ऐड कर सकते हो या फिर स्वाइप वाला कर सकते हो। पैटर्न का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है, तो ये दो चीज़ें ऐड कर पाओगे। बाकी फिंगरप्रिंट फेस अनलॉक दोनों काम कर रहे हैं इसके अंदर में। फिंगरप्रिंट देख सकते हो, रिस्पॉन्स काफ़ी फास्ट है, फिंगरप्रिंट रिस्पॉन्स देख सकते हो यहाँ पे। वहीं फेस अनलॉक भी काफ़ी फास्ट आपको मिलता है, इंस्टेंट अनलॉक हो जाता है, तो यहाँ पे भी दिक्कत नहीं है। वैसे ये रोम की अगर बात करें तो बाय डिफॉल्ट डिक्रिप्टेड देखने को मिल जाता है, लेकिन फिंगरप्रिंट फेस अनलॉक काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है। फिर यहाँ पे प्राइवेसी एंड परमिशन के लिए जो है वो सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे, यहाँ पे दिए हुए हैं, तो ये आपके रहेंगे ही। अगर ऐप्स की तरफ जाते हैं तो इसके अंदर ऐप लॉक भी काम कर रहा है, ऐप क्लोनर जो है वो भी काम कर रहा है। तो ऐप लॉक जो सपोर्टेड यहाँ पे ऐप देखने को मिल रहे हैं, इन सभी पे आप ऐप लॉक लगा पाओगे। जैसे कि कैलकुलेटर पे मैं लगाया हूँ, फेस अनलॉक से भी अनलॉक हो रहा है, पैटर्न से पासवर्ड जो उससे भी अनलॉक होगा और फिंगरप्रिंट से भी। तो ये बिल्कुल काम कर रहा है। और ऐप क्लोनर की बात करें तो ऐप क्लोनर भी जिन जिन एप्लीकेशन पर सपोर्टेड है बिल्कुल काम कर रहा है। जैसे कि इसका मैं ब्राइटनेस वाले ऐप का यहाँ पे क्रिएट किया हूँ, बिल्कुल काम कर रहा है। तो ऐप क्लोन भी आप क्रिएट कर पाओगे, यूज़ कर पाओगे, ऐप लॉक भी। वहीं बैटरी के अंदर इंटरफेस कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। पावर यूजेस डिटेल्स आपको मिलेगी, लो पावर मोड मिल जाता है इसके अंदर में, और यहीं पे जो है सुपर सेविंग मोड भी मिल जाएगा। और बाहरी बैटरी चार्जिंग ऑप्टिमाइजेशन, इनमें से ऑप्टिमाइजेशन मेरे हिसाब से उतना काम नहीं करने वाला। अगर यहाँ पे ऊपर देखें तो ये परफॉर्मेंस मोड ये सब सेटिंग्स में यहाँ पे मिल जाता है। स्मार्ट स्लीप का शेड्यूल सेट कर सकते हो, तो ये सारी चीज़ें मिलती हैं। वहीं बैटरी बैकअप की बात करें 2 our 50% brightness पे वीडियो प्ले करने के बाद 87% मिला है। बट नाइट ड्रेन की अगर बात करूँ तो 5 से 6% ड्रेन भी हुआ था नाइट में।
एंड यहाँ पे जो है इसके अंदर नीचे फिर यहाँ पे डिजिटल वेलबींग भी दिया हुआ है, जो कि सारी एक्टिविटीज़ आपकी देखने को मिलेगी। एंड सी जो इसका दिया गया है यहाँ पे ये वाला, तो यहाँ पे आप इसके वॉइस में जाके पावर बटन वाला जो बैकअप दिया हुआ उसको ऑफ कर देना है। तो पावर बटन पे होल्ड करोगे तो इस तरीके से बार बार ऑन होता हुआ, ये ऑफ कर दोगे तो कुछ इस तरीके से आपका पावर मेन्यू मिलेगा। जिसको ऑफ ही रखना है, हमारे काम का है नहीं। एंड यहाँ पे यह फ्लाईमी वाला लेबोरेटरी बिल्कुल खाली है। और एसेसिबिलिटी के अंदर गेम मोड देखने को मिल जाएगा, इसका गेम लिस्ट यहाँ पे। बाकी इंटरफेस में आगे आपको गेम इसका दिखा दूंगा किस तरीके से रहने वाला है। और बाहर में ड्राइविंग मोड है, पावर ऑन ऑफ का शेड्यूल सेट कर पाओगे। नीचे फिर आपको यहाँ पे जो इनेबल करने के लिए गूगल बेसिक सर्विसेज के लिए मिल जाएगा। एंड यहाँ पे बाहर में फिर अकाउंट से रिलेटेड सेटिंग्स है। लैंग्वेज वैसे आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाली, सिर्फ इंग्लिश ही मेन आपकी रहेगी यहाँ पे इसके अंदर। और आप यहाँ पे जो है बाकी और कुछ नहीं मिलता। अगर बात करें सिस्टम की तो इसका अपडेटर है ये, बट यहाँ पे अभी तो अपडेट नहीं, लेकिन कभी लाइफ में अगर कोई अपडेट आए तो अपडेट मत करना। और अब हम बात करते हैं इसका, तो एक तो ग्लेंस मिल जाता है, जैसे कि ऐप बोल्ट हमें मिलता है। और इसका जो यहाँ पे विजेट्स है वो दिखा दूँ तो कुछ इस तरीके के विजेट्स भी यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी अच्छे विजेट्स मिल जाते हैं। और इसका लॉन्चर का यहाँ पे जो है सेटिंग्स मिलता है, तो कुछ इस तरीके का सेटिंग्स रहेगा। आइकन साइज़ या ग्रिड चेंज कर पाओगे, नॉर्मल सी सेटिंग्स यहाँ पे मिल जाती है आपको। तो ये सारी चीज़ें जो है देखने को मिल जाती है। आइकन कॉर्नर ये सब आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो ये सारी चीज़ें इसके लॉन्चर के सेटिंग्स में मिल जाती हैं। अब अगर बात करें तो यहाँ पे साइड में आप देख सकते हो फ़ोन के कॉर्नर में भी इशू नहीं है, इसको भी फिक्स किया गया है। तो यहाँ पे वैसा कोई इशू नहीं है। कंट्रोल पैनल इसका जो क्यूएस पैनल है कुछ इस तरीके का मिलता है। ब्राइटनेस स्लाइडर में थोड़ा सा ब्लिंक करता है स्क्रीन और ब्राइटनेस लेवल का इशू है। बाकी नोटिफिकेशन साइड में यहाँ पे लेगा। और ये जो है एडिट पे आप जाओगे तो यहाँ पे हॉटस्पॉट या बाकी के जो आपके ऑप्शंस हैं वो आपको थोड़े एक्स्ट्रा जो आपको टाइल्स मिलते हैं इसके अंदर वो मिल जाएंगे। यहाँ पे आपका टॉर्च वॉर्च ये सब काम कर, इनको लेके कोई इशू नहीं है, ये सब फिक्स किया गया है। WiFi plus hotspot same time पे वर्किंग है और टॉर्च इसका काम करेगा, DND हो गया, ये सब चीज़ें मिल जाती है और काम कर रहे हैं, इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छे से काम कर रहा है। और ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग के सेटिंग्स है, 1080 FPS तक मिल जाता है, 1080 तक P तक मिल जाएगा आपको। और फिर यहाँ पे 3 फिंगर स्क्रीनशॉट की अगर बात करें तो ये भी बिल्कुल काम कर रहा है, इसका भी यूज़ कर पाओगे। But double tap to back का ही थोड़ा सा इशू इसके अंदर वो काम नहीं कर रहा था। बाकी तो यहाँ पे ऑलमोस्ट आपकी सारी चीज़ें काम ही कर रही है। यहाँ पे जो मेन मेन ये चीज़ें हमें मिलती हैं वर्किंग है। तो ये आपका पूरा कंट्रोल पैनल है। वॉल्यूम पैनल कुछ इस तरीके का, नीचे टैप करोगे तो यहाँ पे एरो इसका हल्का सा दिया हो, इस पर टैप करोगे तो कुछ इस तरीके का एक्सपेंड हो जाएगा। पावर मेन्यू तो आपको यहाँ पे नॉर्मली मिलता है, पावर ऑफ एंड रिस्टार्ट का मिल जाएगा। अब ऐप ओपनिंग की बात करें तो ये भी हालांकि मुझे जो है इसके अंदर काफ़ी अच्छा मिला है। ऐप ओपनिंग यहाँ पे कुछ इस तरीके की मिल जा रही है, आप देख सकते हो। एनिमेशन लेकिन इसका स्मूथ है, काफ़ी स्मूथ एनिमेशन मिलता है इस रोम के अंदर। बस रोम फ्लश करने के बाद कुछ घंटे का टाइम दे देना, उसके बाद काफ़ी स्मूथ एनिमेशन मिलता है। एंड रिसेंट पे भी आप किसी भी ऐप पे अगर होल्ड करते हो तो उसके भी ऑप्शंस आपको मिलेंगे, यानी कि सॉरी इसके आइकन पे टैप करते हो तो लॉक का, ब्लर का या विंडो मोड आप इनेबल कर पाओगे। तो ये सारे ऑप्शंस भी आपको मिल जाते हैं, स्प्लिट स्क्रीन भी उसी के अंदर मिलता है। तो ये सारी चीज़ें भी आपको इसके रिसेंट के अंदर मिलता है, बस आइकन पे टैप करना है इसके रिसेंट के अंदर। तो इस तरीके से आप यहाँ पे यूज़ कर पाओगे। तो ये जो है इसका रिसेंट रहेगा और काफ़ी स्मूथ रिसेंट भी रहता है। और कॉलिंग के अंदर में यहाँ पे वोल्टी काम करता है, कैरियर वीडियो कॉल का बग रहेगा और इसका जो वाईफाई कॉलिंग है उसका भी बग रहेगा। प्रॉक्सिमिटी सेंसर काम कर रहा है और यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग ये भी वर्किंग बिल्कुल मिल जाता है, ये काम कर रहा है। ब्लूटूथ डिवाइस मीडिया और कॉलिंग दोनों के अंदर ही काम कर रहा है, तो उसमें दिक्कत देखने को नहीं मिला है। और अब बात करते हैं कैमरे के बारे में। तो यहाँ पे मीजू वाला ही कैमरा है कि इनबिल्ड ही दिया गया है, तो नॉर्मल पिक्चर या वीडियो रिकॉर्डिंग भी आप कर पाओगे। वीडियो रिकॉर्डिंग भी हो रही है और एक्स्ट्रा कुछ यहाँ पे मत करने जाना छेड़खानी की सेटिंग में, जैसा वैसे रहने देना, बिल्कुल अच्छे से वीडियो रिकॉर्डिंग भी वैसे हो जा रही है और पिक्चर क्लिक भी हो जाता है। यहाँ पे वीडियो रिकॉर्डिंग आप 1080p तक जो है आराम से कर पाओगे। 1080 देख सकते हो, 4K नहीं है लेकिन 1080 तक आराम से आप कर पाओगे। और GCAM use करना होगा तो 8.1 वाला यूज़ करना है, GCAM भी अच्छे तरीके से काम कर जाएगा। स्लो मोशन को छोड़ दे तो स्लो मोशन को इग्नोर मारना, बाकी आप पिक्चर क्लिक या वीडियो रिकॉर्डिंग 1080 60 fps तक जो है आराम से आप कर पाओगे GCAM के अंदर में। तो GCAM भी आपका 8.1 तक अच्छे तरीके से यहाँ पे काम कर जाएगा, ऐसी कोई दिक्कत फिलहाल देखने को नहीं मिल रही है। GCAM हमारा बिल्कुल वर्किंग रहने वाला है। तब हम यहाँ पे फिलहाल इसे जो है बैक करते हुए चलते हैं। कुछ एप्लीकेशन के बारे में बता दूँ, जैसे कि इसके अंदर कुछ चाइनीज़ एप्लीकेशन मिलते हैं। इसके मीजू पे हो गया या फिर म्यूज़िक ऐप हो गया, वीडियो ऐप हो गया। जैसे हम MIUI के चाइनीज़ बिल्ड इंस्टॉल करते हैं तो चाइनीज़ वाले कुछ एप्लीकेशन मिलते हैं, उसी तरीके से इसमें भी आपको मिलेगा। और गैलरी अगर आप देखते हो तो यहाँ पे कुछ इस तरीके की गैलरी मिल जाती है। सेटिंग्स एक बार दिखा दो तो कुछ इस तरीके का ये जो है सेटिंग्स रहने वाला है। अब इसके एडिट में जाता हूँ, थोड़ा सा कोई एप्लीकेशन यानी कि कोई पिक्चर जो है एडिट में आपको दिखा दूँ कौन कौन से ऑप्शन इसके अंदर मिलते हैं यहाँ पे एडिट के अंदर। यहाँ पे तो जैसे हम एडिट में जाते हैं तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस रहेगा। स्टिकर आप लगा पाओगे या टेक्स्ट चेंज करना है, एडिट करना है, फिल्टर हो गया, क्रॉप करना है, तो ये सब एडिट नॉर्मली जो हमें मिलता है वो सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। टेक्स्ट वेक्स्ट कुछ लिखना होगा तो आप यहाँ पे लिख पाओगे। तो ये सब ऑप्शंस इसके एडिट सेक्शन में फ़िलहाल देखने को मिल जाते हैं। तो गैलरी आपको कुछ इस तरीके की मिलेगी। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन की तरफ। हालांकि यहाँ पे अगर हम बात करें इसके जो कि यहाँ पे फाइल मैनेजर के बारे में, तो फाइल मैनेजर कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप चाहो तो दूसरा एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर लेना फाइल मैनेजर का। और इसके अंदर जो इसकी सिक्योरिटी ऐप है कुछ इस तरीके का मिलता है। बाकी के जो ऑप्शन है ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ क्या कुछ काम करेगा या नहीं। और इसका एक ऐप स्टोर भी दिया गया, बाकी यहाँ पे ये चाइनीज़ वाला भी एक दिया गया, यहाँ पे टूल बॉक्स सब इसके अंदर मिलता है। और ये सजेशन वाला ऐप का मिल जाएगा। और ये जो है ऐप स्टोर, जैसे कि हमें MIUI पे एक ऐप स्टोर मिलता है MIUI की तरफ से, उसी तरीके से इनका ही ऐप स्टोर है, पूरा चाइनीज़ में ही रहता है। तो इग्नोर ही करें फिलहाल, इसे बैक ही कर जाएँ। बाकी अगर हम बात करें प्ले स्टोर के बारे में तो ये बिल्कुल सर्टिफाइड आता है इसके अंदर में, यानी कि जो सेफ्टी नेट है इस रोम के अंदर बिल्कुल पास मिल जाती है। बैंकिंग ऐप यूज़ कर पाओगे विदाउट रूट, कोई दिक्कत नहीं आएगा। और यहाँ पर जो है आपका जो गूगल फोटो है इंस्टॉल करते हो तो उसमें कोई भी अनलिमिटेड स्टोरेज देखने को नहीं मिलने वाला है। और साथ ही साथ आपको ओके गूगल का भी बग देखने को मिलेगा, ओके गूगल इसके अंदर काम नहीं करता, तो ये भी जो है बग यहाँ पे रहने वाला। बाकी यहाँ पे कुछ चाइनीज एप्लीकेशन जैसे बताया मिलता है, वो आपको इनबिल्ट देखने को मिलेगा। एंटूड स्कोर 1,80,461 हमें मिला है, ओवरक्लॉक्ड है ये जबकि। एंड अगर CPU थ्रोलेड अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे 94% मिला। वहीं जीप स्कोर देखोगे तो मैक्स पे 1,49,000 है, एवरेज स्कोर के अंदर हमें जो है 1,44,000 तक देखने को यहाँ पे मिला हुआ है। और इसका जो गीकबेंच स्कोर है सिंगल पे 346 है और मल्टी के अंदर 1245 तक जो है देखने को हमें यहाँ पे मिल जाता है। अब मैं आपको इसका इंस्टॉलेशन समझा देता हूँ। जैसे कि बताया सबसे पहले कि रिपार्टीशन रिक्वायर्ड है, तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो है, देख लेना। एंड ये दो फाइल आपको डाउनलोड कर लेना है, रोम और प्ले स्टोर का। बाकी क्या कुछ आगे करना हो मैं आपको बताता हूँ। और यहाँ पे सिंपली अपने फ़ोन को आपको जो है ऑफ करना है। तो यहाँ पे सिंपली हम पहले सबसे पहले फ़ोन को ऑफ कर देते हैं और रिकमेंडेड रिकवरी भी एक दे दूंगा, वही यूज़ कर लेना, लेटेस्ट ऑरेंज फॉक्स जो ऑफिशियल आती है। इन्हें दो फाइल डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद फ़ोन ऑफ करना है and volume up and power button को होल्ड करके रखना है थोड़ी देर। जैसे ही फ़ोन का लोगो आएगा उसके कुछ सेकंड बाद आपको सिंपली छोड़ देना है। तो आप अपनी रिकवरी के अंदर जो भी फ्लश कर रखे हो उस पर बूट कर जाओगे, बट यही यूज़ कर लेना, उसे डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। एंड वाइप पे जाने, रिकवरी पे अंदर आने के बाद simply Dalvik cache system vendor data, ये नॉर्मली जैसे वाइप करते हो वाइप कर देना इनको। और ये जैसे ही वाइप हो जाए आपको सिंपली अपने उस फोल्डर पे जाना है जहाँ पे आप रोम रखे हो, रोम को सेलेक्ट करना है, रोम को फ्लश कर देना। रोम जैसे ही फ्लश हो जाएगा तो लेफ्ट साइड में वाइप कैच रहेगा, वाइप कैच कर देना और राइट साइड में रिबूट रहेगा, रिबूट पे क्लिक करके रिबूट कर लेना। बट अगर आप किसी इंक्रिप्टेड रोम से आते हो तो फिर रोम फ्लश करने के बाद फॉर्मेट करके रिबूट आपको करना होगा। बाकी आप अगर डिक्रिप्टेड से आते हो तो नॉर्मली इंस्टॉल करके रिबूट कर सकते हो। एंड थोड़ी देर आपको वेट करना है, अगर बूट ना हो तो एक बार फोर्स रिबूट वो ऐसे कर लेना, उसे बूट हो जाएगा। बट थोड़ी देर वेट करना, जैसे आपका फ़ोन आ जाता है सेटअप वेटअप पे तो वो सेटअप पूरा आपको कंप्लीट कर लेना है। बूट एनिमेशन देख सकते हो कुछ इस तरीके का रहेगा Flyme का, बट सेटअप जब आएगा तो वो सारा कंप्लीट आप कर लेना। उसके बाद क्या कुछ आपको करना होगा इसके अंदर वो भी मैं आपको यहाँ पे समझा दूंगा अभी। तो यहाँ पे जैसे कि ये बूट हो जाए, थोड़ा सा बूट में आपका टाइम ले सकता है तो वेट कर लेना। और जैसे ही आपका बूट कंप्लीट हो जाए, सेटअप वेटअप सारा कंप्लीट आप कर लो, तो उसके बाद क्या करना होगा, तो आपको अपना प्ले स्टोर का जो APK है वो आपको सिंपली इंस्टॉल कर लेना, या अपने SD card पे कहीं पे रखे हो तो उसको सिंपली जो है इंस्टॉल कर लेना। तो यहाँ पे जो हम चलते हैं, जैसे कि आपको एक बार बता देता हूँ, यहाँ पे तो मैं फाइल को इंस्टॉल कर रखा हूँ इसके अंदर, बट सेटअप आप कंप्लीट करना। उसके बाद अपने फाइल में जहाँ पे भी रखे हो उस फोल्डर पे जाके सिंपली आपको अपना प्ले स्टोर जो है यहाँ पे इंस्टॉल कर देना है। और प्ले स्टोर इंस्टॉल करने के बाद भी अगर आपका काम ना करे प्ले स्टोर, तो सबसे पहले आप सेटअप करने के बाद एक चीज़ और आप यहाँ पे कर लेना, सेटअप करने के बाद ही हो सके तो ये चीज़ कर लेना कि एसेसिबिलिटी के अंदर आना सेटिंग में, और यहाँ पे बिल्कुल नीचे जब आओगे तो यहाँ पे आपको गूगल बेसिक सर्विसेज मिलेगा, ये देख लेना इनेबल है कि नहीं। अगर इनेबल नहीं है तो इसको आप इनेबल कर लेना। उसके बाद प्ले स्टोर अपना इंस्टॉल करके आप ओपन करो, लॉगिन कर लो, आराम से आप बाकी एप्लीकेशन इंस्टॉल फिर कर पाओगे। तो इस तरीके से कर लेना। और कुछ सेटिंग में भी आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ जिनको आपको ऑफ कर लेना है सेटअप करने के बाद। एक तो स्मार्ट कीप जो ब्राइट स्क्रीन है इसको ऑफ कर लेना, और EOD के अंदर में आपको एक ऑप्शन और मिलता है यहाँ पे रेस टू बैक का, उसको ऑफ कर लेना है। तो आपकी स्क्रीन ब्लिंक करने वाला इशू आपको मिलेगा, कभी कभी लाइट जल जाएगी ये सब, तो इसको ऑफ कर लेना। तो ये चीज़ आप जो है कर लेना। अब बात करते हैं हम यहाँ पे गेम स्पेस, इसका जो गेम मोड है तो कुछ इस तरीके का रहेगा, पूरी तरीके से चाइनीज़ में ही मिलता है। यहाँ पे आप देखोगे तो कुछ ऑप्शन समझ में नहीं आएंगे, कुछ कुछ चीज़ें जो इंग्लिश में आपको ज़रूर मिलती है, बट पूरा पूरा सेटिंग देखोगे ज़्यादातर चाइनीज़ में मिलता है। तो इस तरीके का जो है इसका ये पूरा रहेगा।
और इसके अंदर जो ग्राफिक मिलता है स्मूथ पे हाई, बैलेंस पे हाई और HD पे हाई तक मिलता है। हम स्मूथ एंड हाई पे ही खेलेंगे। और गेमिंग की बात करूँ तो गेमिंग भी वैसे इसके अंदर ख़राब नहीं है, बिल्कुल ठीक ठाक से गेमिंग परफॉर्मेंस मिल जा रही है, तो ये अच्छी चीज़ है। हाँ, क्लासिक में ज़रूर आपको क्लोज रेंज फाइट में या थोड़ा दूर दूर भी रहते हो तो उस टाइम पे थोड़ा लैग होगा, दिक्कत देगा, बट बिल्कुल ख़राब परफॉर्मेंस इसके अंदर नहीं रहने वाली। गेमिंग अच्छी मिल जाती है। कुछ कुछ Port Rom में इस तरह के जो पोर्ट आते हैं ज़रूर उनमें गेमिंग थोड़ी ख़राब सी रहती है, बट इसके अंदर थोड़ा ठीक है। वैसे ये ओवरक्लॉक्ड भी है, जैसे कि आपको बताया बाय डिफॉल्ट ये ओवरक्लॉक के साथ में आता है। और बैटरी अगर आपको अच्छी चाहिए होगी तो फिर यहाँ पे नॉन OC kernel आप इसके अंदर फ्लश कर देना। और साथ ही साथ यहाँ पे जो है बैटरी ड्रेनिंग भी आपको बताया, हालांकि ये ओवरक्लॉक के साथ का मैं आपको बता रहा हूँ कि इसके अंदर जो बैटरी ड्रेनिंग थी रात में जब मैं चार्ज करके रखा था तो सुबह देखा तो करीब 5 से 6% के करीब तक जो है ये ड्रेन किया था। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे बता देता हूँ। बाकी जो बैटरी बैकअप थे वो आपको बता ही दिया हूँ। तो ये सारी चीज़ें थी। और OTG storage का एक बग आपको इसके अंदर मिल सकता है, क्योंकि OTG storage मैं ट्राई किया काम नहीं कर रहा था, तो ये एक प्रॉब्लम आपको इसके अंदर मिल सकता है। बाकी यही था। और कोई क्वेश्चन होंगे तो आप कमेंट में पूछ लीजिएगा। कोई अगर काफ़ी लोग इंस्टॉल करते रोम एरर आ जाता है तो वो रिपार्टीशन अगर आप नहीं किए हो तो आपको ज़रूर एरर देखने को मिलेगा, इसलिए रिपार्टीशन कर लेना। डिस्क्रिप्शन पर वीडियो रिपार्टीशन की मिल जाएगी। बाकी इंस्टॉलेशन इसमें ही रोम का समझा दिया हूँ। तो यही था आज की इस वीडियो में। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanks for watching.